Hello everyone, welcome to Padhliya. Myself Rahul और मैं यहाँ पर आपको Engineering Mathematics पढ़ाने आ, आया हुआ हूँ, राइट। तो Engineering Mathematics में क्या-क्या है, क्या नहीं है, इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर देखेंगे। मैंने किस तरह से इस कोर्स को डिज़ाइन किया है, कैसे बनाया है, क्या-क्या इनपुट डाले हैं और पूरी जो 10 साल की मेरी जर्नी रही है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के बच्चे, डिफरेंट बैकग्राउंड्स के बच्चे, स्कूलिंग हो या फिर नेट हो या फिर जैम हो या GATE हो। GATE में मैंने अराउंड 7 टू 8 इयर्स पढ़ाया है। सारे ही जितने ऑफलाइन सेंटर हैं फेमस या फिर ऑनलाइन में भी काफ़ी जगह पढ़ाया हुआ है। तो सारे इनपुट जितने भी जर्नी के मेरे रहे हैं वो सारे इनपुट हमने इस कोर्स में दिए हुए हैं, राइट। तो इस कोर्स को कैसे बनाया है, इसको कैसे पढ़ना है, इसका कैसे बेनिफिट ले सकते हैं बेहतर से बेहतर ढंग से, क्योंकि हो सकता है तुम इस कोर्स को पहली बार पढ़ो तो उतना ना समझ पाओ, दूसरी बार पढ़ो तो और अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो किस तरह से पढ़ना है मैं ये भी अभी आपको बताऊंगा, और इस कोर्स के क्या फीचर्स हैं, किस तरह से हमने प्रॉब्लम्स लिए हैं या क्या-क्या थ्योरी को हमने टारगेट किया है, किन-किन टॉपिक्स को हमने पढ़ाया हुआ है जो जनरली लोग छोड़ देते हैं, उन सारी चीज़ों पे भी हमने ध्यान दिया हुआ है यहाँ पर। और हमने यहाँ पर यह भी ध्यान दिया हुआ है कि बच्चे को जब हम 8 से 10 साल की जर्नी में हम ऑफलाइन पढ़ाते हैं तो बच्चे को देखते हैं, उसके फेस को देखते हैं। जब हम उसके फेस को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि उसकी डिफ़िकल्टीज़ क्या हैं। तो उसकी जो डिफ़िकल्टीज़ हैं उनको हमने बहुत ध्यान रखा हुआ है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमको पता है कि बच्चा कहाँ पर लैक कर रहा है। और अगर वो चीज़ें पता चल जाएं तो इसका मतलब ये है कि फिर Engineering Mathematics में ऐसा कुछ नहीं है कि जो सीखा नहीं जा सकता है। कभी भी सीखा जा सकता है, किसी भी एज में सीखा जा सकता है, किसी भी समय पर सीखा जा सकता है। सीखने की कोई उम्र नहीं है, तो आप कभी भी सीख सकते हो। ऐसा भी नहीं है। हमने इस कोर्स को बनाते समय एक चीज और ध्यान रखी है कि बच्चा जब चाहे तब किसी भी टॉपिक के सब टॉपिक पर जंप कर सकता है, हर प्रॉब्लम पे जंप कर सकता है। कभी भी आए वीडियो में, मान लो उसने 53 मिनट पे डायरेक्ट देखना चाहता है एक सिंपल सी प्रॉब्लम और वो थ्योरी नहीं देखना चाहता है, तो वो प्रॉब्लम में ही थ्योरी हमने बहुत अच्छे ढंग से बताया हुआ है हर प्रॉब्लम की। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक प्रॉब्लम के साथ किया हुआ है या दो प्रॉब्लम के साथ, हर प्रॉब्लम में हमने थ्योरी को बहुत अच्छे ढंग से बार-बार बताया हुआ है, जिससे कि तुम्हारे दिमाग में मेमोराइज हो जाए। और मेमोराइज अगर हो गई तो ये हमारी स्ट्रेंथनिंग है कि हमारे ब्रेन की, तो हमारी चीजें अंदर चली जाएंगी अपने आप। तो इस बात को बहुत ध्यान रखना है कि कोर्स को कैसे पढ़ना है। आज पहले तो मैं ये बताने वाला हूं, दूसरा मैं ये बताऊंगा हमने किन-किन चीजों को टारगेट किया है, कैसे कैसे टारगेट किया है और कितना टारगेट किया है, ये चीजें देखेंगे हम। तो पहले हम देखेंगे syllabus, इसका वेटेज क्या है, syllabus, वेटेज, क्लियर, और किन किन एग्जाम्स के लिए टारगेट है ये कोर्स, राइट। तो चलिए हम बताते हैं आपको। देखो यहाँ पर क्या क्या है। सबसे पहले तो EngineeringMathematics में यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा है सारा कोर्स लीनियर अलजेब्रा है। लीनियर अलजेब्रा में हमने सारी चीजों का ध्यान रखा हुआ है। जिस बच्चे को एक एक टॉपिक पर बात करेंगे बड़े आराम से, क्योंकि जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं मतलब समझना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तभी देख रहे हैं। तो लीनियर अलजेब्रा में हमने सारी चीजों का ध्यान रखा है। जिन बच्चों को मैट्रिक्स के फंडामेंटल्स में दिक्कत होती है उन बच्चों के फंडामेंटल्स यहां पर डायरेक्ट आप जाके देख सकते हो वीडियो में, डायरेक्ट आप फंडामेंटल सीख सकते हो, क्लियर। इन चीजों का ध्यान रखा है। तो ट्वेल्थ के हमने सारे फंडामेंटल्स बताए हैं। फंडामेंटल के अलावा जितना भी syllabus है ऐसा कोई भी चीज नहीं है जो हमने छोड़ी हो, चाहे वो वेक्टर स्पेस की बात हो, स्पैन की बात हो, या फिर ऑर्थोगोनल बेसिस की बात हो, या आपके आइगन वैल्यू की बात हो, आइगन वेक्टर की बात हो, ये सारी चीजों को हमने बताया है। और बहुत ही सिंपल वे में। आपको अगर नंबर्स आते हैं तो प्ले इट, आपको कुछ और जानने की जरूरत नहीं है, आप वन बाई वन पढ़ते चले जाइए, आपको सब समझ में आएगा। ऐसा हो ही नहीं सकता है समझ में ना आए, क्योंकि हम तीन से चार लाख बच्चों से मिले हुए हैं, तो हमको ये पता है कि बच्चा बेसिकली सोचता क्या है, समझे ना। तो वो सारी चीजों का हमने यहां पर इनपुट दिया है एक बहुत लंबी जर्नी का। तो यहां देखो, और दूसरी बात यह है कि जिस भी चीज को आप पढ़ें तो आप कहीं से भी पढ़ सकते हो, इस कोर्स की खासियत है, आप कहीं से भी उठाओ सीख सकते हो, थोड़ा आपको जानने की जरूरत भी नहीं है ज्यादा, वहीं समझाया है हमने सारी चीजें। इसके अलावा देखो हमने कैलकुलस पर बहुत जोर दिया है, क्योंकि ये बैकबोन है आपका पूरा, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये आपका क्लियर है तो आपको बहुत सारी चीजें अपने आप आगे की टॉपिक क्लियर होते जाएंगी। तो हमने कैलकुलस में सिंगल वेरिएबल कैलकुलस, इसके अलावा मल्टी वेरिएबल कैलकुलस, इसके अलावा हमने वेक्टर कैलकुलस, इन तीनों को बड़े ही सिंप्लिसिटी से हमने आपके सामने प्रेजेंट किया है। अगर आप इनको पढ़ेंगे तो आप इनके बारे में बेसिक जानेंगे भी, और इसके अलावा आप फ्लेवर भी ले लेंगे कि बेसिकली इस, जैसे स्टोक्स थ्योरम की बात करें तो इस स्टोक्स थ्योरम का क्या मतलब है, इस चीज का फ्लेवर भी आपको मिल जाएगा, या कैलकुलस का फ्लेवर क्या है। हमने ज्यादा गहराई में भी नहीं गए और ज्यादा हमने बहुत ही सेलो टाइप का भी नहीं पढ़ा है, हमने बहुत मिनिमम उतना ही बताया है जितनी आपकी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि रिक्वायरमेंट अगर आपकी ज्यादा है तो फिर मैं ज्यादा बताऊं, रिक्वायरमेंट ही नहीं है। अगर आप पूरी इंजीनियरिंग को देखें और इस syllabus को देखें तो सब कुछ सीख जाएंगे, राइट। तो कैलकुलस पे और वेक्टर कैलकुलस पर बहुत जोर दिया गया है। खास तौर से जो बच्चे डिप्लोमा होल्डर्स हैं वो लोग बड़े ध्यान से देखें इसको, क्योंकि उनके लिए ये टॉपिक बड़ा ही डिफिकल्ट होते हैं, राइट।
इसके अलावा हमने चौथा टॉपिक लिया है डिफरेंशियल इक्वेशन। ये भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी हम नंबर संबर्स के बारे में बाद में बताएंगे, पहले हम टॉपिक्स डिस्कशन कर रहे हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशन भी हमारा बहुत ही टिपिकल टॉपिक है। इससे बहुत सारी जगह पर इंजीनियरिंग के डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम्स में अलग-अलग जगह बहुत सारे ऐसी डिफरेंशियल इक्वेशन देखने को मिलती हैं, तो वहाँ पर आप सॉल्व नहीं कर पाते हैं या वहाँ पर आप मग कर लेते हैं कि भाई इसका सोल्यूशन ये होगा। हमने उन चीज़ों का सबका ध्यान रखा हुआ है कि सारे जितने भी इंजीनियरिंग की चीज़ें हैं और जितने भी डिफरेंशियल इक्वेशन है, हमने सारे एनालिसिस करके आपका यहाँ पर पूरे डिफरेंशियल इक्वेशन को कवर किया है। जो बच्चा बेसिक बिल्कुल ट्वेल्थ का भी नहीं जानता है डिफरेंशियल इक्वेशन, ऑर्डर और डिग्री भी नहीं जानता है, वो बच्चा यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन को सीख सकता है और समझ सकता है, किसी भी टॉपिक पर जंप करके भी समझ सकता है। कोई ये नहीं है कि भाई पूरा पढ़िए आप, ऐसा नहीं है बिल्कुल। जो बच्चे स्मार्ट हैं उनके लिए भी इसमें बहुत कुछ है। तो मैंने कोर्स को ऐसा बनाया है कि कोई नजरअंदाज ना करे, बस हर किसी के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे वो एक एवरेज स्टूडेंट हो, चाहे वो एक बिलो एवरेज स्टूडेंट हो, चाहे वो एक होशियार स्टूडेंट हो, चाहे वो बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट हो, चाहे वो इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो, जिस भी तरह का स्टूडेंट हो, चाहे वो सेमेस्टर में पढ़ता हो, चाहे वो दो साल तीन साल के बाद GATE की तैयारी करने आ रहा हो, या वो कॉलेज अपीयरिंग हो, या वो second year third year fourth year किसी भी जर्नी में हो वो अपनी ईयर की, वो कभी भी इस कोर्स को पढ़ सकता है। क्लियर? तो डिफरेंशियल इक्वेशन में सारी चीज़ें हमने बताई हैं। अब syllabus तो हम ज़्यादा डिटेल्ड तो आप वीडियो में देखेंगे तो पता ही चल जाएगा। इसके अलावा पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन हमने ये भी कवर किया हुआ है, ये जनरली लोग कवर नहीं करते हैं, हमने सारे एस्पेक्ट को देख के ये पूरा कवर किया हुआ है। इसमें heat equation, wave equation, Laplace ये जनरली नहीं कवर करते हैं लोग, बच्चों पे ही छोड़ देते हैं, तो ये सारी चीज़ें हमने बताई हुई हैं। इसके अलावा हमने कॉम्प्लेक्स एनालिसिस पर भी बहुत जोर दिया है, बहुत ज़्यादा। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों के लिए तो बड़ा ही महत्वपूर्ण है, और फिर मैकेनिकल, सिविल या कोई भी ब्रांच का बच्चा हो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है ये चीज़। तो हमने कॉम्प्लेक्स एनालिसिस पर जोर दिया है और इसको भी पूरा कवर किया है। सारे जितने भी एस्पेक्ट थे, जो बच्चा ट्वेल्थ भी नहीं जानता है, कॉम्प्लेक्स नंबर का एडिशन नहीं कर पाता है, हमने उसको भी टारगेट करके ये बनाया है। और जो बच्चा बहुत एडवांस समझता है उसके लिए एडवांस भी है, उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी कराई गई हैं, बहुत सारा फिजिकल एस्पेक्ट ऐसा बताया गया है कि इनकी पिक्चर्स क्या होंगी, बहुत सारे डायग्राम्स का इस्तेमाल किया गया है, लॉट ऑफ डायग्राम्स, इतने डायग्राम्स आर्ट में भी देखने को नहीं मिलते हैं। तो बहुत सारे डायग्राम्स हैं इसमें। आप अगर एक ब्रिलियंट स्टूडेंट उन चीज़ों को समझ लेता है तो उसको इंजीनियरिंग पढ़ने में दिक्कत नहीं आएगी। तो ये एक चीज़ हो गई। इसके अलावा my favourite topic probability and statistics, ये हमने करीबन अराउंड ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो छोड़ी हो इसमें। बहुत सारे नए मेथड्स मिलेंगे जो हमारे आठ से दस साल की मेहनत में जो टीचिंग पेडागॉगी है जो डेवलप की गई है, जो सीखा है बच्चों से या जो बच्चों ने हमें सिखाया है या हमने बच्चों को सिखाया है, उसमें ये सारी चीज़ें सब कवर की गई हैं प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स में। जनरली बच्चों को बहुत दिक्कत होती है इसमें, इवन चाहे हम ट्वेल्थ की जर्नी में हों, चाहे हम इंजीनियरिंग में पढ़ रहे हों, या हम GATE की प्रिपरेशन कर रहे हों, या हम ES की प्रिपरेशन कर रहे हों, लेकिन हमने सारी चीज़ों का ध्यान रखा है। इसमें ट्वेल्थ, इसके अलावा ग्रेजुएशन, सारे डिस्ट्रीब्यूशन, सब कुछ बताया हुआ है। ऐसा कुछ नहीं है जो हमने छोड़ा हुआ है, कुछ भी नहीं है। क्लियर? तो ये सारे डिस्ट्रीब्यूशन हमने समझाए हुए हैं, सबके डायग्राम्स, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन, सारी चीज़ें हैं इसमें। तो ऐसा आपको नहीं लगेगा अगर इस कोर्स को पढ़ेंगे कि आपने नहीं पढ़ा हुआ है, तो आपके लिए ये सबसे बेहतर कोर्स है। क्लियर? क्योंकि सारी चीज़ों को हमने ध्यान में रखा हुआ है। इसके अलावा आपको न्यूमेरिकल मेथड है। न्यूमेरिकल मेथड में हमने सब कुछ बताया हुआ है, ऑलमोस्ट सबकी वर्किंग बताई हुई है। आखिर ये मेथड एग्जिस्टेंस में क्यों आते हैं, जनरली लोग मक कर लेते हैं, रट लेते हैं, तो वो चीज़ ना हो, एटलीस्ट हम समझ जाएं, क्योंकि हमारे लिए समझना बेहतर है। अगर हम समझ लेंगे तो फिर हम कर भी लेंगे, क्योंकि दिमाग से बहुत सारी चीज़ें निकल जाती हैं, राइट। तो न्यूमेरिकल मेथड में सारे मेथड हैं, जितने भी मेथड आपके GATE में हैं वो सारी चीज़ें बताई गई हैं। रेडी? क्लियर? इसके अलावा आप देखिए यहां पर दो टॉपिक ऐसे हैं जो आपके डबल ई और ईसी के हिसाब से मैंने नहीं कराए हुए हैं। क्लियर? ये बच्चे अपने सिग्नल एंड सिस्टम हो गया, कम्युनिकेशन सिस्टम हो गया, मेरा भी बैकग्राउंड इंजीनियरिंग है, मैं एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूं, तो मैं समझ सकता हूं कि ये टॉपिक दोनों लोगों के बहुत ही स्ट्रांग होंगे, खासतौर से किन ब्रांच के बच्चों के, डबल ई और ईसी के बच्चों के, या आईएन के बच्चों के, या ईआई के बच्चों के। तो वो लोग यहां से सिग्नल से कर लें। मैंने ये पूरा टारगेट किया है, ये सिर्फ किन बच्चों के लिए, only mechanical, civil, chemical, production और डिफरेंट ब्रांच है, माइनिंग, जो भी है, एग्रीकल्चर है, कोई भी बच्चा पढ़ सकता है, राइट। तो यहाँ पर जो लाप्लास ट्रांसफॉर्म जो हमने पढ़ाया है और फोरियर सीरीज पढ़ाया है, इसको हमने बिल्कुल नज़रअंदाज किया है कि मैं इसको इलेक्ट्रिकल के वे में ना पढ़ाऊं, इसको एक Mathematics के वे में रखूं। तो वो पूरी सारा एसेंस इसमें हमने रखा हुआ है। क्लियर? तो ये जो सारा एसेंस है इसमें आपको लाप्लास ट्रांसफॉर्म और फोरियर सीरीज में दिखेगा आपको, और ये सिर्फ मैकेनिकल और सिविल के बच्चों के लिए, क्लियर, उनको ही टारगेट करके बनाया है। अगर कोई डबल ई और डबल, डबल ई या ईसी का बच्चा कोई देखना चाहे तो देख सकता है, उसके लिए भी इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं ऐसे, और इसको समझ सकता है। हमने इसके फिजिकल एस्पेक्ट पे जोर दिया है। अगर आप सिग्नल पढ़ते हैं तो आपके लिए फोरियर सीरीज यहां से बहुत कुछ समझ पाओगे अगर आप इस लेक्चर को देखोगे। क्लियर? तो डबल ई ईसी के लोग जो है ना, यहाँ फोरियर सीरीज देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि फोरियर सीरीज ना देख पाए, तो वो देख लें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन टारगेट मेरा ऑडियंस क्या है, मैकेनिकल, सिविल, केमिकल, इस सब के बच्चे। क्यों? क्योंकि उनके लिए ये जितने भी पेपर पढ़ते हैं वो लोग इंजीनियरिंग में अपने आठ सेमेस्टर में, उनको ये Mathematics देखने को कम मिलती है, तो इस वजह से उनका ये पोर्शन थोड़ा वीक होता है।
ऐसा नहीं कि वो कर नहीं सकते ये, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग उस वे में डेवलप नहीं हुई उनकी। अगर किसी मैकेनिकल के बच्चे से पूछोगे कि भाई न्यूटन्स के नियम बताओ, तो वो बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखता है एक इलेक्ट्रिकल के बच्चे से। लेकिन यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग जब सब्जेक्ट्स हम ऐसे पढ़ रहे हैं, हमारा माहौल ऐसा है, तो हम वही अंडरस्टैंड ज़्यादा करेंगे जो देख रहे हैं। तो ये टॉपिक उनके हिसाब से हमने कराए हैं, तो इस बात का ध्यान रखना है डबल ई और EC के बच्चों को, राइट। ये तो हो गया तुम्हारा कोर्स जो हमने बनाया है पूरा ये। और इस कोर्स में फिर से मैं ये बात दोहराऊंगा, ये बात ध्यान रखी गई है कि बच्चा बेसिक सीखना चाहे तो बेसिक सीख सकता है, बच्चा अगर एडवांस सीखना चाहे तो एडवांस सीख सकता है। जो बच्चे Mathematics को देखना चाहते हैं, बड़ा इंटरेस्ट लेना चाहते हैं, उनके लिए भी ये कोर्स है। जो बच्चा सीखना चाहता है उनके लिए भी ये कोर्स है। क्लियर है इतना बात? तो ये सारी चीजें हैं इसमें ब्रांच में। क्लियर है इतना बात? तो ये सारा Mathematics जो है पूरा, ये हमने इतने चैप्टर में कवर किया हुआ है। क्लियर है इतना बात? अब आता है हमारा अगली बात। तो अगली बात भी हम थोड़ा तुमसे विस्तार में करेंगे, डिटेल्ड में। तो अगली बात में ये है हमारा कि Mathematics ये पूरा अगर जो है ये टोटल, तो टोटल में हमारे टेन टॉपिक्स हैं अराउंड। क्लियर? और अगर हम ये पढ़ लेते हैं तो समझो GATE में तुम्हारा क्या इंपैक्ट पड़ेगा, पहले वो देखो। तो यहां देखो GATE में अगर, अगर आप इसको EngineeringMathematics के इन दस चैप्टर्स को पढ़ लें, और दस चैप्टर में क्या है, लो इनपुट है। यहां समझो मेरे बात को, हम तुमको समझाते हैं। लो इनपुट है और हाई आउटपुट मिलेगा। समझे, मैं इस बात पर बहुत जोर दे रहे हैं, हम आठ साल जोर देते रहे और अभी भी दे रहे हैं। क्लियर? और एप्टीट्यूड का भी एक तुम्हारा अलग है पंद्रह मार्क्स, राइट? समझ में आया? वो अलग निकाल दो। इसके अलावा इसमें क्या है, GATE में लो इनपुट और हाई आउटपुट पेपर आपका Engg Maths, और ये अब कितने मार्क्स का है मैं बताने वाला हूं। तो यहां देखो हर ब्रांच में लमसम आपको थर्टीन टू फिफ्टीन मार्क्स का तो मिलेगा ही, ये मस्त है। सम टाइम कभी कभार एटीन मार्क्स का भी चला जाता है मैथ्स, राइट? कभी कभार ऐसा भी होता है। तो अब देखो यहां पर फिफ्टीन मार्क्स बहुत हैं। अगर आप इस कोर्स को अगर आप पढ़ते हैं, और ये अराउंड कोर्स मैंने बनाया है टोटल हंड्रेड आवर्स का, यहां ध्यान से सुनिए मेरी बात को, हंड्रेड आवर्स का कोर्स है ये टोटल लमसम, जिसमें हमने सारे एस्पेक्ट पर ध्यान दिया है। ऐसा कोई एस्पेक्ट नहीं है जो हमने छोड़ा हो, राइट? तो ये अगर हंड्रेड आवर्स का कोर्स है तो इसमें आप थ्योरी भी सीख जाओगे, इसके अलावा प्रीवियस ईयर सॉल्यूशन भी सारे कर लोगे, ये मैं 99% गारंटी देता हूं, 1% मैं उन बच्चों के लिए छोड़ देता हूं जो बच्चे बहुत ही वीक हैं, बिल्कुल उनको दिक्कत ही है बहुत कि उनके कंसेप्ट, लेकिन ऐसे बच्चे दिखते नहीं हैं, बहुत रेयर ही है ब्रीड। क्यों रेयर है? क्योंकि इंजीनियरिंग में सब पास करके बच्चे आते हैं ट्वेल्थ के बाद पेपर वेपर दे के कहीं ना कहीं, तो इसलिए इतने बच्चे तो हैं कि यहाँ पर 99% बच्चे कर लेंगे प्रीवियस ईयर के सोल्यूशन, अगर ये आप कोर्स पढ़ते हो तो। दूसरा इसमें यह है कि हमने अराउंड 500 टू 600 प्रॉब्लम्स अराउंड कराई हुई है। क्लियर? तो हमने 500 टू 600 बहुत प्रॉब्लम्स हैं, बहुत ज्यादा, इतनी प्रॉब्लम्स हैं, अगर आप इतनी प्रॉब्लम्स कर लेते हैं तो आपका सारा काम हो जाएगा। आपको सिर्फ अब थोड़ी सी शार्पनिंग की जरूरत पड़ेगी इसके बाद, इसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए। क्लियर है? तो ये 13 टू 15 मार्क्स तुम्हें GATE में मिल जाएंगे अगर ये 100 आवर्स का कोर्स है। क्लियर? इसके अलावा इस कोर्स को और कहां पढ़ सकते हैं? सेम हम इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए यूज कर सकते हैं, वहां पर भी मैथ हमें अराउंड 30 मार्क्स का देखने को मिलता है, तो बहुत ही बड़ा वेटेज है, राइट। और इंजीनियरिंग सर्विसेज के जितने भी टॉपिक हैं हमने ऑलमोस्ट कराए हुए हैं। क्लियर? तो ये कितना हो गया टोटल आपका? तो आप देखो यहां पर ये हमारा GATE में 13 टू 15 मार्क्स, एक यहां हो गया ES में 30 मार्क्स। क्लियर? अब देखो अगर मान लो तुम्हारा गोल GATE में 100 मार्क्स है, ये पेपर का टोटल, और गोल तुम्हारा 70 से 80 मार्क्स है अगर आपको अच्छी रैंक लानी है तो 80 प्लस, और अगर थोड़ी सेटिस्फैक्टरी रैंक लानी है तो 70 से 60 के बीच में। तो बच्चा अगर एप्टीट्यूड पढ़ ले 15 मार्क्स का, देखो स्मार्ट स्टडी बता रहे हैं, और 15 मार्क्स का मैथ्स पढ़ ले, तो ये टोटल हो गए 30 मार्क्स। और 30 में कुछ नहीं तो हम ज्यादा नहीं, हम कोई भी एवरेज स्टूडेंट है इतना ला सकता है, एवरेज बिलो एवरेज भी इतना ला सकता है। लो इनपुट है, बहुत लो इनपुट इन दोनों पेपर्स में। तो जहां दिमाग लगाना है, तुम्हें युद्ध जीतना है, तुम यहां पर किसी को प्रूफ करने नहीं आए हो कि हमें सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से सीखना, सीख लेना एमटेक पीएचडी पूरा जीवन पड़ा हुआ है, 40-50 साल लगाओगे तब जाके मैथ्स में कुछ सीख पाओगे या इलेक्ट्रिकल में कुछ सीख पाओगे, किसी भी चीज तो लगा लेना। अभी तुम्हें पहले इंस्टीट्यूट तो मिले, कोई नेशनल लेवल के इंस्टीट्यूट में पहुंचो तो सही, कम से कम वहां देखो क्या वर्किंग वर्किंग है, तो पढ़ने में मजा आएगा। तो यहां पर GATE में तुम्हें देखो यहां पर कितने मार्क्स मिल गए, 24 मार्क्स मिल गए। अब यहां 70 में तुम्हारे लिए 50 लाना भी बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि सब्जेक्ट बहुत, अराउंड 9 से 10 सब्जेक्ट।
तो ये बहुत ही रैंक डिसाइडिंग है ये दोनों पेपर। तो जो भी अच्छे स्टूडेंट एस्पायरेंट्स होते हैं वो बच्चे जानते हैं कि इन दोनों चीजों का वेटेज क्या है। अगर इन दोनों चीजों के वेटेज को हम समझ गए तो हम GATE एग्जाम की भी फिलोसफी और साइकोलॉजी दोनों समझ जाएंगे कि वो कैसे लेना चाह रहा है एग्जाम। तुम ये पेपर पर ध्यान देते कम हो, तुम टेक्निकल के यहां पर जंजाल में पड़े रहते हो नौ सब्जेक्ट्स में। हो सकता है कोई सब्जेक्ट का वेटेज टू मार्क्स का हो और तुम लगे पड़े हो, समझे ना बात को, और तुम लगे पड़े हो यहां टू मार्क्स में, और वो भी एग्जाम में जो क्वेश्चन आया वो भी नहीं कर पाए तुम टू मार्क्स का। यहां पर क्या है, यहां पर सिंप्लिसिटी है। यहां पर क्वेश्चन Mathematics और एफटी के ऐसे हैं, आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है। और यहां पर उतना क्वेश्चन में डेविएशन भी नहीं है। मैं समझता हूं जिस बच्चे ने सिर्फ ट्वेल्थ में भी हल्की सी मैथ्स पढ़ी है वो भी इस कोर्स को एंजॉय कर सकता है और सीख के चौबीस नंबर ला सकता है, चाहे वो एप्टीट्यूड का कोर्स हो Padhliya पे और मैथ्स का कोर्स, अगर ये दोनों कोर्स पढ़ लिए जाएं तो इतना तो पता है कि चौबीस नंबर आ जाएंगे, ये पक्का है, राइट। तो ये तो हो गया तुम्हारा वेटेज की बात। अब हम देखते हैं, थोड़ा एक और बात कर लेते हैं, इस कोर्स को पढ़ना कैसे है, ये सबसे बड़ी बात है। तो देखो यहां पर हम समझते हैं कि how to start, सबसे पहले स्टार्ट कैसे करना है और क्या करना है, यहां देखो पहले। सबसे पहला काम क्या करोगे, ए पहला वर्क, फर्स्ट वर्क। सबसे पहले क्या करोगे, किसी भी वी-, ये मैं बता रहा हूं अपने अकॉर्डिंग, वरना चाहो तो आप किसी भी वीडियो को जाके देख सकते हो, वहां तब भी समझ में आ जाएगा, लेकिन ये मेरी स्ट्रेटजी है, ये मैं बता रहा हूं। और अगर इसको फॉलो करोगे तो ऑब्वियसली तुमको फायदा होगा, क्योंकि हम ज्यादा स्टूडेंट से मिले हुए हैं, हमने ज्यादा साइकोलॉजी देखी है लोगों की, स्टूडेंट्स की, क्या है क्या नहीं उसके पढ़ने की। तो यहाँ देखो how to start कैसे करना है। सबसे पहले हमें लर्निंग पे ध्यान देना है। हमने तीन भागों में इसको बांट दिया है, लर्निंग पर ध्यान देना, इस पे बड़ा ध्यान देना है। लर्निंग का मतलब क्या हुआ कि अगर हम कोई भी स्टार्ट करें टॉपिक, मान लो सपोज that मैंने कैलकुलस स्टार्ट किया, एक का बता देते हैं फिर तो आप लोग समझ जाओगे। कैलकुलस का देखिए यहाँ पर ये सब में ही एप्लीकेबल होती है, अगर आप चाहो तो दूसरे सब्जेक्ट्स में भी लगा सकते हो। लर्निंग का मतलब क्या है, हमने मान लो कैलकुलस टॉपिक स्टार्ट किया तो हम क्या करें, सबसे पहले हम उसकी थ्योरी को पढ़ लें। थ्योरी का मतलब क्या हुआ, उसके बेसिक एसेंस को जान लें। बेसिक एसेंस हमको पता चल गया, तो हमने यहाँ पे सबसे पहले लर्निंग में पहला पोर्शन हुआ, हमने बेसिक सीख लिया।
क्लियर है? कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जब हम सवाल करवा रहे होंगे वीडियोस में तो वो बच्चे चाहें तो पॉज कर लें, अगर मेरी थ्योरी पढ़ रखा है तो वो अपने से करें, समझे? मैथ्स का मतलब ये होता है, हो सकता है दूसरे मेथड बना लें, मेरे से अच्छा मेथड बच्चा जानता हो, ये भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी है ऐसी भी। क्लियर? तो वो वीडियो पॉज कर दे और थोड़ी देर देखे पहले खुद करके, राइट? इसके बाद वीडियो में सोल्यूशन देखना चाहे तो देख सकता है, और वरना अगर उसका सोल्यूशन आ गया है तो और अच्छी बात है। तो यहाँ देखो लर्निंग में पहले बेसिक सीख लिया हमने, सारा बेसिक देख लिया। हम तुमको सबसे बेसिक टेक-, टेक्निक्स बता रहे हैं, अ, किसी भी सब्जेक्ट को स्टार्ट करने की। बेसिक समझ गए। बेसिक समझने के बाद बच्चे क्या करना है हमको, इस बात पे ध्यान देना है। बेसिक करने के बाद बेसिक कर लिया, बेसिक करने के बाद अब हम जाएंगे प्रॉब्लम्स पर। तो प्रॉब्लम्स में कैटेगराइज किया तो पहला क्या होगा जो बेसिक से ही सॉल्व हो जाएंगे, कि जो हमने थ्योरी पढ़ी हुई है और कुछ क्वेश्चन पक्का ऐसे होंगे 20 से 30% क्वेश्चन जो अपने आप सॉल्व हो जाएंगे तुमसे, अगर थ्योरी पढ़ी हुई है तो। पुट करने वाले हैं, ज़्यादा उतना कोई मैथ्स में डिफिकल्टी नहीं है, राइट, अपने आप सॉल्व कर लोगे। दूसरा, हो सकता है बेसिक के बाद तुम्हें थोड़ा वर्कआउट करना पड़े। अब वर्कआउट किस किस तरह का हो सकता है, हो सकता है दोबारा थ्योरी देखनी पड़े, फिर, फिर से करना पड़े वर्कआउट। तो वर्कआउट करके कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होंगी जो वर्कआउट करके लग जाएंगी, ज़्यादा लॉजिक नहीं लगाना पड़ेगा, एक सिंपल सा वर्कआउट करना पड़ेगा, राइट। तीसरी समस्याएं ऐसी आएंगी तुम्हारे सामने जो फिर तुम मेरे सॉल्यूशन की हेल्प से समझ जाओगे बहुत सारी चीजें। हो सकता है, देखो मैं बहुत बड़ी बात इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि अभी हम, हम खुद ही नहीं जानते बहुत कुछ, समझे ना, ऑनेस्ट आंसर है। तो ये हेल्प से सीख गए। कुछ ऐसी भी प्रॉब्लम्स आएंगी, हो सकता है 800 प्रॉब्लम्स अगर मैंने कराई हैं, 600 से 800 या 500 से 800 के बीच में जो भी लमसम, उसमें कुछ प्रॉब्लम ऐसी जरूर आएंगी, मुश्किल से 10 प्रॉब्लम जो हो सकता है मेरे समझाने पर भी तुम नहीं समझ रहे होगे, समझे मेरी बात को? तो तुम अपने फ्रेंड से हेल्प ले लेना। क्लियर है इतना बात? फ्रेंड्स से हेल्प ले लिया, इंटरनेट से हेल्प ले लिया कहीं से, क्लियर है? किसी टीचर, दूसरे टीचर से पूछ लिया, क्या सीखने में कोई दिक्कत नहीं है, ये हो गया। इसके बाद कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होंगी जो तुम्हें फ्रेंड से भी समझ में नहीं आएंगी, हेल्प से भी समझ में नहीं आएंगी, वर्कआउट से भी नहीं होंगी, बेसिक से भी नहीं होंगी। उन प्रॉब्लम को छोड़ देना, लीव it. और ऐसी प्रॉब्लम कितनी होंगी? मुश्किल से 1 या 2, इससे ज्यादा नहीं होंगी। अब इसको क्यों छोड़ देना? क्योंकि साइकोलॉजिकल अपने आप को डिस्टर्ब मत करो। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं? इन्फिनाइट। तो किसी भी एग्जाम में वही सेम क्वेश्चन आएगा, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम ही होगी।
कि ऐसा तो होगा नहीं कि सेम क्वेश्चन अगर आ गया तो वो फिर तुम्हारी किस्मत है। ऐसा बहुत रेयर ही होगा कि जो तुम्हें नहीं आता वही एग्जाम में आएगा। जनरली एक क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, सेम क्वेश्चन आ जाए उसी कंसेप्ट का जो तुम्हें समझ में ही नहीं आ रहा है। लेकिन यहाँ चार जैसे ही वर्कआउट करोगे ना, यहां तक ही तुम्हारी 99% समस्या सॉल्व हो जाए। तो लर्निंग तुमने ऐसे कर ली अपनी, क्लियर है। लर्निंग करने के बाद क्या करो, जब सब कुछ सीख गए यहां पर, अब कर लो दूसरा काम, स्ट्रेंथनिंग अपनी देख लो कि भाई क्या है हमारी स्ट्रेंथनिंग। स्ट्रेंथनिंग में क्या है तुम्हारा, देखो स्ट्रेंथनिंग में तुम क्या करो, अब मेरे क्वेश्चन मत देखो, मैंने जो सब करा दिए सब हो गया है सारा। अब तुम जनरली क्या करो, बाहर से कोई भी पेपर ले सकते हो, राइट, या कोई भी टेस्ट सीरीज ले सकते हो, Padhliya की टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, राइट। ये सारी टेस्ट सीरीज में देखो करके क्वेश्चन क्या हो रही है, तो उसमें ये 100% डन है, अगर ये फॉलो किया हुआ है तो यहां मात्र 5 से 10% क्वेश्चन ऐसे होंगे जो तुमसे स्ट्रेंथनिंग में हो जाएंगे। जो बचे हुए यहां क्वेश्चन जो नहीं हो रहे थे वो क्वेश्चन यहां हो जाएंगे। और जो भी तुम ओपनली कहीं से भी क्वेश्चन लोगे वो सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। ऐसा सिर्फ 5 से 10% क्वेश्चन या 10 से 20% क्वेश्चन बचेगा, they depend on the student कि वो सॉल्व ना हो तुम पे बस, तो वो भी तुम्हें फिर फंडा यही लगाना है, राइट। और लास्ट स्टेप देखेंगे हम, जब स्ट्रेंथनिंग हो गई, सब्जेक्ट भी सीख गए, अब सब्जेक्ट 90% हो गया है, अब मेमोराइजिंग कर लो फॉर्मूले। आप बहुत सारी चीजें मेमोरी में डालना शुरू कर दो। क्या क्या, जब सब कुछ सीख गए तो क्या करो, मेमोरी में क्या क्या कर लो, सारे फार्मूले याद कर लो, शॉर्ट कीज याद कर लो, शॉर्ट ट्रिक्स याद कर लो, फायदा मिलेगा तुम्हें, टाइम सेव होगा तुम्हारा एग्जाम, समझे ना बात को। तो ये सारी चीजें कर लो। तो इतनी चीजें अगर करते हो तो सब्जेक्ट तुम स्टार्ट कर सकते हो अपना कहीं से भी, क्लियर है। इतनी बात का हमको ध्यान रखना है। तो ये सारा हमने बता दिया है, सब्जेक्ट बता दिया, सब्जेक्ट के अलावा syllabus डिस्कस कर दिया, syllabus के अलावा स्टार्ट कैसे करना है आपको ये डिस्कस कर लिया। अब मैं 2 मिनट और बात करूंगा। तो आपका ये टोटल 100 आवर्स अगर आप चाहें तो अगर 2 से 3 घंटे भी रोज पढ़ते हैं, मिनिमम 2 से 3 आवर्स, राइट, और प्रॉपर नोट्स बनाते हो, क्लियर। और मैथ ऐसा सब्जेक्ट है जो रोज पढ़ने वाला है। क्यों? अभी तो तुम 2 से 3 घंटे तुम पढ़ो जब सब्जेक्ट स्टार्ट किया है, राइट, प्रॉपर नोट्स बनाओ, सब कुछ बन गया, क्लियर। तो अराउंड 35 दिन में खत्म कर लोगे एक 15 मार्क्स का टॉपिक। समझ रहे हो तुम?
जो तुम पूरे साल में नहीं कर पाते हो टेक्निकल में भी। हम टेक्निकल का ये नहीं कह रहे कि वो नहीं पढ़ना चाहिए, लेकिन बात समझदार कौन? समझदार वो कोच जो बच्चे को ये बताए कि भाई आपको एग्जाम कैसे निकालना है। आप यहां पर एग्जाम निकालने आए हो। एग्जाम निकालने में हमने ये भी ध्यान रखा है कि बच्चा कहीं छूट ना जाए, अगर इंटरव्यू में जाए तो वहां पर उसको एग्जैक्ट चीज पता हो कि भाई रैंडम वेरिएबल का मतलब क्या है, भाई कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या है। हमने ऐसा भी नहीं किया है कि सिर्फ बात ध्यान रखी गई है आपके मार्क्स लाने पर, हमने उन चीज का भी ध्यान रखा है। तो हमने ब्रिज का एक काम किया है, हमने बीच का कोर्स बनाया है बहुत, कि हर बच्चा समझ पाए चीज। तो एक प्रॉपर नोट्स बनाना है, दो से तीन घंटे पढ़ना है, पैंतीस दिन में खत्म कर दोगे। इसके बाद क्या करो, सिर्फ तुम्हें थर्टी मिनट्स निकालने हैं और ये कंटिन्यू रेगुलर करना है, क्योंकि यहां बहुत ही इंपॉर्टेंट है बात। अगर रेगुलर तुमने दो महीने भी कर लिया ना, तो ये हंड्रेड आवर्स जो है ना वो घोल के पी जाओगे, फिर कभी भूलने वाला नहीं है। थर्टी दिन सिर्फ कर लो, थर्टी मिनट्स रिवाइज, बस रोज उठाया, देखा क्या क्या है, कहाँ दिक्कत आ रही, क्वेश्चन वोश्चन देखे, जनरली क्या बन रहा क्या नहीं, क्योंकि जब आप इस स्ट्रेटजी से पढ़ोगे ना तो तुम्हें सब्जेक्ट दिखने लगेगा, समझे ना, जादूगर टाइप के बन जाओगे, राइट। तो इस सब चीजों का ध्यान है, तो यही सारा टोटल है, और इससे ज्यादा हम क्या बात करें। फिर आप इस कोर्स को खरीदिए, लीजिए, परचेज कीजिए Padhliya से, और इस कोर्स को एंजॉय करिए। क्लियर? थैंक यू बच्चों, बाय बाय, टेक केयर।